हे दोस्तों, मेरा नाम है राजवीर। इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऐसे पांच ऐप्स के बारे में जो मैंने अक्टूबर महीने में यूज किया, काफ़ी अच्छे खासे रिस्पांस मुझे दिए और उन्हीं पांच एप्लीकेशन के मैं शेयर कर रहा हूं इस वीडियो में, जो आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाले हैं। तो चलते हैं सीधे टू द पॉइंट.
हे दोस्तों, शुरुआत करते हैं नंबर पाँच से। नाम है उस एप्लीकेशन का ऐप बैकअप एंड रिस्टोर। काम क्या करता है? इसकी सहायता से आप कोई भी गेम या फिर एप्लीकेशन को बैकअप के फॉर्म में रख सकते हैं अपने स्टोरेज में। कैसे, मैं आपको दिखाता हूँ एक डेमो करके। जैसे मैं यहाँ दिखा दूँ, यहाँ पे जैसे आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर जितने भी आपके फ़ोन में ऐप रहते हैं, गेम रहते हैं, वो आपके सामने आ जाते हैं। जैसे मैं दिखा देता हूँ, एम एक्स प्लेयर को मैंने क्लिक कर दिया और नीचे ऑप्शन दिया जाता है बैकअप एंड गूगल ड्राइव का। बैकअप यहाँ पे क्लिक करते हैं सिंपली और हमारा ये बैकअप प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। अब हम चलते हैं अपने स्टोरेज में और देखते हैं कि हमारा एम एक्स प्लेयर आ चुका है कि नहीं। तो देख सकते हैं हमारा एम एक्स प्लेयर आ गया है। तो बिल्कुल ईजी और ईजी स्टेप में इसे आप अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा एप्लीकेशन है, ट्राई जरूर कीजिएगा। चलते हैं नेक्स्ट ऐप की तरफ। दोस्तों अगले एप्लीकेशन की बात करते हैं तो अगले एप्लीकेशन जो है File Viewer है। और देखा जाए तो शुरुआत में आपको एक File manager की तरह लगेगा, लेकिन जो भैया इसका मेन फीचर्स है कि ये सभी प्रकार के, दुनिया के सभी प्रकार के फॉर्मेट्स को, फाइल्स के फॉर्मेट को सपोर्ट करता है। वो बस वन क्लिक करते हैं किसी फाइल्स को और ये फटाक से खोल देता है। उसके लिए आपको अलग से एप्लीकेशन डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं है कि भाई पीपीटी पढ़ने के लिए कोई ऐप डाउनलोड कीजिए या फिर एम की भी या फिर कोई भी ऑडियो फॉर्मेट्स या फिर कोई भी वीडियो से रिलेटेड फॉर्मेट्स को खोलने के लिए अलग-अलग एप्लीकेशन डाउनलोड करने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि ये कितने फॉर्मेट को सपोर्ट करता है, यानी कि एक ऐप डाउनलोड कीजिए और दुनिया भर के सभी फॉर्मेट को आप यूज कर सकते हैं, उसको उनको पढ़ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। तो काफ़ी यूजफुल है ये File Viewer. नेक्स्ट दोस्तों अगले ऐप की बात करते हैं, नाम है उसका WellPaper. बता दें कि ये जो एप्लीकेशन है वन प्लस की तरह से है, यानी कि ये वन प्लस का प्रोडक्ट है। और बता दें कि ये एक वॉलपेपर नहीं है बल्कि ये प्रोडक्टिविटी कैटेगरी का ऐप है। बता दो कैसे, सबसे पहले क्लिक करते हैं वॉलपेपर पर, सॉरी WellPaper पर। उसके बाद नीचे देखेंगे तो यहाँ पर तीन वॉलपेपर दिए गए हैं जो अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन तीनों का काम एक ही है। कैसे, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप व्यू पे क्लिक करते हैं, आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स हैं उनको ये WellPaper कैटेगराइज कर देता है कि ये सोशल कैटेगरी के हैं, ये कम्युनिकेशन कैटेगरी का है और ये एप्लीकेशंस आपके टूल्स कैटेगरी के हैं। और यह जो WellPaper है इंडिकेट कर देता है स्क्वायर के फॉर्म में। अभी भी लगभग बज रहे हैं चार और लगभग मैंने यूज किया है टूल्स कैटेगरी के ऐप सबसे ज़्यादा। जैसे कि आप देख सकते हैं स्क्वायर ये काफ़ी बड़ा होता चला जा रहा है। अगर आप सुबह स्टार्ट करते हैं फ़ोन तो भैया आप देख सकते हैं कि सभी स्क्वायर लगभग सेम साइज के होंगे। जिस जिस कैटेगरी के ऐप चलाते जाएंगे उस कैटेगरी का जो है स्क्वायर बढ़ता चला जाता है। हे दोस्तों अगले ऐप की बात करते हैं, नाम है उसका वीडियो प्ले ट्यूब। अब ये एप्लीकेशन जो है भैया यूट्यूब का अल्टरनेटिव है। अगर आप इस एप्लीकेशन को यूज़ करते हैं तो आपको लाभ क्या होगा। सबसे पहला लाभ हो गया आपका यूट्यूब के जितने भी प्रीमियम फीचर्स है आपको इस ऐप में देखने को मिल जाएंगे। और वो प्रीमियम फीचर्स हैं जैसे कि आपको एक भी ऐड देखने को नहीं मिलेगा। उसके साथ आप जो भैया वीडियो को पीआईपी मोड में चला सकते हैं। जैसे मैं दिखा दूं कुछ इस प्रकार से नो कॉपीराइट म्यूजिक मैंने सर्च किया और कोई भी वीडियो मैं प्ले करता हूं और यहाँ पर नीचे की तरफ देख सकते हैं यहाँ पे पॉपअप का आ गया है ऑप्शन।
और मैं इसे अप्लाई कर सकता हूँ। यहाँ पर देख सकते हैं वीडियो हमारा यहाँ पर स्टार्ट हो चुका है और मैं चलता हूँ अपने होम स्क्रीन पर और देख सकते हैं वीडियो हमारा प्ले भी हो रहा है और हम दूसरा काम भी यूज कर सकते हैं। और ये रहा हमारा ये वीडियो प्ले ट्यूब। और भी कुछ फीचर्स हैं जो आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप ऐप को इस्तेमाल करते हैं तो। चलते हैं नेक्स्ट एप्लीकेशन की तरफ।
दोस्तों पहले एप्लीकेशन का नाम है प्राइवेसी टू प्राइवेसी वर्ल्ड। अगर आप इसे इंस्टॉल करते हैं तो वहाँ पर नाम चेंज हो जाता है, इसका नाम प्राइवेसी से हो जाता है। तो शुरुआत में कुछ इस प्रकार से आपको इंटरफेस देखने को मिल जाता है, यानी कि यहाँ पर आपको पासकोड देना पड़ता है। आ, मैं दे देता हूँ। तो देने से पहले बता दूं कि इस एप्लीकेशन का आप किस प्रकार यूज कर सकते हैं। तो मैं बता दूं, अगर आप ढूंढ रहे हैं कोई ऐसा ऐप जिससे कि आप अपना लॉक कर सकते हैं सेंसिटिव फोटो या वीडियो या फिर कुछ भी ऐसा, तो आप ये एप्लीकेशन इस्तेमाल कर सकते हैं। बता दें कि एप्लीकेशन बहुत ही तगड़ा है और तगड़ा क्यों है, क्योंकि ये जो एप्लीकेशन है सिर्फ किसी फोटो से या फोल्डर या वीडियो का लॉक ही नहीं करता, हाइड ही नहीं करता, बल्कि उसे इनक्रिप्ट करता है। वो इनक्रिप्टेड कोड आपके गूगल ड्राइव स्टोरेज पर सिंक कर देता है, यानी कि आपका फाइल का साइज सिंक नहीं होता है, सिर्फ वो आपका इनक्रिप्टेड कोड वो सिंक करता है। इससे फायदा ये होता है कि मान लीजिए आपका फोन खो गया या फिर मेमोरी करप्ट हो गई या फिर ऐप ही अनइंस्टॉल हो गया, तो फिर से उसे आपका सारा का सारा मटेरियल वापस पा सकते हैं। इस एप्लीकेशन पर मैंने डेडिकेटेड वीडियो पहले से बना के रख लिया है, तो ऊपर के आई बटन पर मैंने पिन कर दिया है। अगर आप इसको फुल यूज करना चाहते हैं तो वो वीडियो जरूर देखिए, काफी सरल लैंग्वेज में मैंने समझाया है।
दोस्तों ये सारे आपको कैसे एप्लीकेशन लगे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा। अगर आपको कोई एप्लीकेशन अच्छा नहीं लगा है तो वो भी आप कमेंट बॉक्स में बेहिचक लिखिए और क्यों नहीं अच्छा लगा उसको भी आप लिखिएगा जरूर। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगा है तो वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, साइनिंग आउट।